हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और Board Exam 2023 को टारगेट में रखते हुए हम एक महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रार्थना पत्र या आवेदन पत्र जो भी रहेगा उसके बारे में चर्चा करेंगे। क्वेश्चन है बच्चों, आप हिंदी में परीक्षा काल में ध्वनि विस्तारक यंत्र पर रोक लगाने हेतु जिलाधीश को प्रार्थना पत्र लिखिए। देखिए, आपको ध्यान में ये रखना है कि भाई साहब जो भी ये क्वेश्चन हिंदी में इस, इस प्रकार से पत्र का पूछा जाएगा तो यहाँ पर यदि प्रार्थना पत्र लिखा है तो आप प्रार्थना पत्र लिख दोगे विषय में। यदि बच्चों आवेदन पत्र लिखा है तो आवेदन पत्र लिख दोगे, ठीक है। तो जब भी आपको जिलाधीश के बारे में लिखना हो, या मान लीजिए कमिश्नर के लिए हो, या तो नगर पालिका अध्यक्ष के लिए हो, या जिला पंचायत अध्यक्ष के लिए हो, तो इनके लिए हम हमेशा प्रति का प्रयोग करते हैं। जैसे हम यहाँ पर बात कर रहे हैं जिलाधीश के लिए, तो प्रति जिलाधीश महोदय, आप किस जिले से हैं? यदि आप जबलपुर से हैं जबलपुर, भोपाल से भोपाल से, मध्य प्रदेश से मध्य प्रदेश, या कि मान लीजिए आप यूपी में बनारस से हैं तो बनारस से लिख दो, है ना, लखनऊ से तो लखनऊ से, जहां से भी हो आप लिख सकते हो। तो लिखना है प्रति जिलाधीश महोदय, आप बनारस तो बनारस, उत्तर प्रदेश, यदि एमपी से हो तो भोपाल मध्य प्रदेश, ठीक है। ये चीज आपको स्टार्टिंग में लिखना है। ध्यान ये रखना है कि कॉपी में जब भी आप लिखो तो केवल और केवल राइट साइड में ही लिखो, ऐसा नहीं कि लेफ्ट साइड में लिख दो बच्चों। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, प्रति। तो यहां पर मैं लिखता हूं प्रति। प्रति में लिख दीजिएगा आप जिलाधीश महोदय भोपाल मध्य प्रदेश। अब यहां पर बच्चों आप देखो एक लाइन पे मैं सब कुछ लिख रहा हूं, एक ही लाइन पे आ रहा है। जहां पर यहां पर पहले लाइन पे आप जितना स्पेस देखो, देखोगे उतना स्पेस हम नीचे तक करते जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप स्पेस अलग से इधर उधर करें। तो जैसे मैं लिख रहा हूं बच्चों इसी क्रम में आपको लिखना है। विषय में क्या बताना है, यहां पर देखो क्या कहा गया क्वेश्चन में, परीक्षा काल में ध्वनि विस्तारक यंत्र को रोक लगाने हेतु जिलाधीश को प्रार्थना पत्र। तो आप लिख सकते हैं कि परीक्षा काल में, किसमें परीक्षा चल रहा है, तो परीक्षा काल में, परीक्षा काल में क्या करना है, ध्वनि विस्तारक पर, ध्वनि विस्तारक यंत्र, ध्वनि विस्तारक यंत्र पर रोक लगाने हेतु, रोक लगाने हेतु आवेदन पत्र। यदि प्रार्थना पत्र है तो प्रार्थना पत्र लिखिए आप, प्रार्थना पत्र, ठीक है, और यह फुल स्टॉप, ठीक। चलिए क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, जिलाधीश को एक प्रार्थना पत्र लिखिए, तो विषय में आपको प्रार्थना पत्र ही लिखना है। इसके में यहां पर बच्चों आप जैसे महोदय लिखते हैं, सर इंग्लिश में लिखते हैं सर, तो सर का हो जाएगा महोदय, तो आगे आपको लिखना है महोदय। यहां पे बिल्कुल इसके जस्ट नीचे देखिए, विषय के जस्ट नीचे महोदय, ठीक है, देखो बिल्कुल मिलता हुआ लाइन दिख रहा है, महोदय, ये आप महोदय लिखें। इसके बाद यहाँ पर अल्प विराम लगाएं और भैया यहां से शुरू कर दीजिए। क्या बताना है आपको, अवगत कराना है। पहले तो आप बता दो कि मैं कक्षा बारह का छात्र हूं, वर्तमान में मेरी वार्षिक परीक्षाएं चल रही है, किंतु इस परीक्षा के समय या इस दौरान हमारे आसपास में लाउड स्पीकर बहुत जोर जोर से, तेजी गति से ज़्यादा मात्रा में बजाया जाता है, जिसके कारण हमारे अध्ययन में व्यवधान पड़ता है। अतः श्रीमान जी से अनुरोध है कि एक ऐसा आवेदन पत्र हमारे क्षेत्र के एसडीएम साहब को या कि कोई ऐसे प्रशासनिक अधिकारी को दिया जाए जिससे कि वो इस लाउड स्पीकर को बंद कराने की मदद करें, जिससे हमारी पढ़ाई सुचारू रूप से चल सके। आपका बहुत आभार व्यक्त हो, आभार होगा या हम आपके सदा आभारी रहेंगे। इस प्रकार से आपको लिखना है, कारण बताना है कि हम कक्षा बारह के छात्र हैं, वर्तमान समय में हमारी वार्षिक परीक्षाएं चल रही है, किंतु इस समय पर शहर में जोर जोर से आवाज करते हुए लाउड स्पीकर बजाई जा रही है, जिससे हमारे और लोगों के साथ सबके साथ पढ़ाई में व्यवधान उत्पन्न हो रहा है। कृपया शहर में लाउड स्पीकर बजाने पर प्रतिबंध लगाने हेतु एक आवेदन पत्र दें हमारे आसपास के एसडीएम साहब या कोई प्रशासनिक अधिकारी को, जिससे कि समाधान हो सके, मतलब जो भी समस्या है उसका समाधान हो सके। हम आपके बहुत आभारी रहेंगे, धन्यवाद। इतना लिखना आपको। फिर नीचे लिख सकते हैं प्रार्थीगण, क्योंकि आप अकेले तो दे नहीं रहे, समस्त बच्चे मिलकर दे रहे हैं, तो कोई लिख दे शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भोपाल से, तो भोपाल लिख दो, दिनांक लिख दो, बस इतना ही बच्चों। तो आगे आपको क्या क्या लिखना बच्चों, मैं एक समस्या का यहां पर कारण सहित निवारण सहित जो भी लिखना है यहां पर लिख दिया हूं कि सबने नम्र निवेदन है कि आजकल बोर्ड की परीक्षाएं चल रही है, कारण बताना है तो बोर्ड की परीक्षाएं चल रही हैं, हम सभी विद्यार्थी अपनी अपनी परीक्षा की तैयारी में अध्ययनरत हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, किंतु आजकल शहर में जोर जोर से लाउड स्पीकर बजाते रहते हैं, जिससे हम सभी लोगों के अध्ययन में व्यवसाय उत्पन्न हो रहा है, क्योंकि सामूहिक रूप से आप लेटर दे रहे हो, सामूहिक रूप से पत्र दे रहे हो, इसलिए हम सभी शब्द हमने जोड़ दिया है। हम सभी लोगों के अध्ययन में व्यवधान उत्पन्न हो रहा है, कृपया परीक्षा समयावधि तक लाउड स्पीकर बजाने पर प्रतिबंध लगाकर हमारी समस्या का समाधान करने का कष्ट करें। हम सभी आपके बहुत आभारी रहेंगे। ठीक है, धन्यवाद। प्रार्थीगण कहाँ के हैं बच्चों? शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भोपाल, मध्य प्रदेश। दिनांक आप नीचे लिख सकते हो। ये चीज लिखना है। और देखो मैं एक ही लाइन पे पूरा लिखा हूं बच्चों, इधर कंप्लीट। ठीक है, तो इतना ही लिखना बच्चों और पूरे अंक मिल जाएंगे। इससे ज्यादा आपको गोदा गादी नहीं करना है। कोई कैसे भी बताए बिल्कुल परेशान मत होना, जैसे मैंने बताया आपको पूरे अंक मिलेंगे, इतना ही लिखना है। और ऐसे ही एग्जाम में पूछा जाता है, तो प्लीज आप लोग बेहतर रूप से तैयारी करते चलें। और हिंदी में जो भी आपको ऐसा संशय हो, हाँ ग्रामर पोर्शन से आप लोग खुल के बोल सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि सर ऐसे टॉपिक पर वीडियो बनाइए, तो आपके लिए हम निश्चित ही वीडियो लाएंगे। ओके बच्चों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।